Welcome to our channel. So आज के लेक्चर में हम बात करेंगे CANNIZARO'S reaction के बारे में और ये aldehydes का one of the most important reaction consider किया जाता है। CANNIZARO'S reaction, सबसे पहले हम इस रिएक्शन को स्टडी करेंगे, फिर साथ में इसके मैकेनिज्म को मैं एक्सप्लेन करूँगा। कुछ चीज़ें आपने CANNIZARO'S reaction की के स्टार्ट करने से पहले आपको ना ये पता होनी चाहिए कि क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली बात, इसे base catalyse nucleophilic addition reactions. Reaction जो कैरियन होता है वो बेस की प्रेजेंस में होता है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस होते हैं जो कि aldehydes के एक रिएक्शंस की कैटेगरी होती है, उसमें हम मैकेनिज्म के अंदर मैं डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूँगा। सेकंड और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो कि CANNIZARO'S reaction को बाकी रिएक्शन से डिफरेंट कर देती है वो ये होती है कि ये सिर्फ वो वाले aldehydes दे सकते हैं जिनमें अल्फ़ा हाइड्रोजन नहीं होता। अब ये क्वेश्चन आता है कि क्या कीटोन्स ये रिएक्शन दे सकते हैं, तो ये लेक्चर के लास्ट में मैं जाके बताऊंगा कि कीटोन्स रिएक्शन दे सकते हैं या नहीं दे सकते। Then ये है एक डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन। डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन होता है जिसमें एक ही रिएक्शन के अंदर जो एक मालिक्यूल आप लेते हैं वो ऑक्सीडाइज भी हो रहा होता है और वो रिड्यूस भी हो रहा होता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा इस पॉइंट के ऊपर, अल्फ़ा हाइड्रोजन क्या वो कौन से aldehydes के अंदर होता है, कौन से aldehydes के अंदर नहीं होता, और अल्फ़ा हाइड्रोजन बेसिकली होता क्या है। मैं एक कंपोनेंट लिखता हूँ यहाँ पे, that is H C double one O और H. This the simplest aldehydes और हम इसको कहते हैं फॉर्म aldehyde. और एक मैं दूसरा कंपोनेंट लिखता हूँ C H three C double one O और C H three. This is formaldehyde and this is acetaldehyde. अब ये जो फॉर्मेल्डिहाइड होते हैं इसके अंदर हम कहते हैं अल्फ़ा हाइड्रोजन नहीं होते, जिसके अंदर अल्फ़ा हाइड्रोजन होते हैं। इसके कंसेप्ट में थोड़ा सा और इलेबोरेट करता हूँ। ये जो सी एच थ्री है इसको मैं ओपन करके लिखूँ तो ये ऐसे हो जाता है सी डबल वन ओ और एच। अब ये जो कार्बन है, कार्बोनाइल कार्बन हम इसको कहते हैं, इसके साथ वाली जो कार्बन होती है उसको हम कहते हैं अल्फ़ा कार्बन, और इसके साथ जो हाइड्रोजन अटैच होते हैं इनको हम कहते हैं अल्फ़ा हाइड्रोजन। तो ये बेसिकली ये है, ये अल्फ़ा हाइड्रोजन, ये भी अल्फ़ा हाइड्रोजन और ये भी अल्फ़ा हाइड्रोजन है। तो जिसमें अल्फ़ा हाइड्रोजन होगी वो रिएक्शन नहीं दे सकेगा, ठीक है। तो हमने एक और रिएक्शन की कैटेगरी स्टडी की थी that are called aldol condensation. तो एसिटल्डिहाइड एल्डोल कंडेंसेशन दे सकते हैं, लेकिन CANNIZARO'S reaction नहीं दे सकते। CANNIZARO'S reaction की जो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन ये होती है कि अल्फ़ा हाइड्रोजन नहीं होना चाहिए। तो इस केस में देखिए आपको कहीं पे भी ना अल्फ़ा कार्बन नज़र आ रहा है ना अल्फ़ा हाइड्रोजन, सो फॉर्मेल्डिहाइड ये रिएक्शन दे सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा मैं एक और aldehyde की बात करूँगा जो ये रिएक्शन दे सकते हैं।
सो, उसको हम कहते हैं that is called benzaldehyde. उसकी स्ट्रक्चर हम इस तरह से ड्रॉ करते हैं, C double bond O और H and that's called benzaldehyde. अब इसके अंदर अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता, क्यों नहीं होता मैं इस स्ट्रक्चर को ओपन करके लिखूंगा फिर आपको आइडिया हो जाएगा। ये बेसिकली बेंजीन रिंग होता है, तो ये इस तरह से होता है, C double bond C single bond C double bond C then single bond then double bond C. ये आप कार्बन का उसका स्केलेटन होता है और हर एक जो कार्बन होता है उसके साथ हाइड्रोजन अटैच होता है। अब ये वाला जो कार्बन होता है इसके साथ आपके पास कार्बोनाइल ग्रुप अटैच होता है। अब ये देखें, ये है अल्फ़ा कार्बन। अब ये जो अल्फ़ा कार्बन है इसके साथ कोई हाइड्रोजन तो नहीं है, क्योंकि इसके तो चार बॉन्ड, चारों के चारों बॉन्ड कंप्लीट हैं, इस वजह से नो अल्फ़ा हाइड्रोजन। और साथ में दूसरी कंडीशन आपने याद रखनी है, कम से कम एक हाइड्रोजन जो कार्बोनाइल कार्बन के साथ वो डायरेक्टली अटैच होना चाहिए, क्योंकि वो, वो क्यों होना चाहिए वो हमें डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन के अंदर आपको बताऊंगा कि ये क्या कंडीशन होती है। सो बेसिकली आपने अंडरस्टैंड कर लेना है कि ऐसे एल्डिहाइड्स जिनके अंदर अल्फ़ा हाइड्रोजन नहीं होता वो CANNIZARO'S reaction दे सकते हैं। इसमें दो कैटेगरीज मैंने आपको बता दी, एक बेंजल्डिहाइड और एक फॉर्मल्डिहाइड। अब हम आते हैं कि डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शंस क्या होते हैं। अगर हम बात करते हैं डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शंस की तो इनका दूसरा नेम होता है सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन। अब सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस की क्या, इससे इससे क्या मतलब होते हैं? organic chemistry में जब हम, क्योंकि हम जो रिएक्शन स्टडी करने चाह रहे हैं ऑब्वियसली एल्डिहाइड्स कीटोन्स से organic chemistry में इन्वॉल्व है, तो इसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन क्या होती है? अगर मैं एल्डिहाइड्स की बात करूँ तो ये इस तरह से होता है, अल्कोहल्स इनटू एल्डिहाइड्स और कीटोन्स इनटू carboxylic acid. ये बेसिकली होता है ऑक्सीडेशन की एरो होती है, मतलब अगर हम अल्कोहल्स की ऑक्सीडेशन करवाएं तो एल्डिहाइड्स कीटोन्स में चले जाते हैं और एल्डिहाइड्स कीटोन की ऑक्सीडेशन करवाएं तो carboxylic acid में चले जाते हैं। सो ये ऑक्सीडेशन की एरो है। सेल्फ ऑक्सीडेशन हम यहाँ पे मिडल में लाई कर रहे हैं एल्डिहाइड्स और कीटोन्स पे। सेल्फ ऑक्सीडेशन का मतलब ये होता है कि अगर हम रिवर्स ऑर्डर में इसमें जाएंगे तो वो रिडक्शन हो जाएगी, मतलब carboxylic acid से वापस एल्डिहाइड्स में आएंगे तो ये रिडक्शन होगी, aldehyde से दोबारा से अल्कोहल में जाएंगे तो ये रिडक्शन होगी, ठीक है। तो जो, जो चीज़ फॉरवर्ड जा रही है, इस, इस वे में जा रही है, इसको हम बोलते हैं ये होती है ऑक्सीडेशन। और अगर हम इसको रिवर्स मैनर में बोलेंगे तो फिर हम इसको बोलेंगे ये रिडक्शन होती है।
और organic chemistry में एक और सिंपल ट्रिक आपने याद रखना है कि ऑक्सीडेशन रिडक्शन के हमें कैसे पता चलते हैं। जब increase in carbon oxygen bond होते हैं तो हम उसको कहते हैं ये ऑक्सीडेशन हो रही है। जैसे कि अल्कोहल्स के केस में आपके पास होता है सी ओ एच, ये अल्कोहल्स का फंक्शनल ग्रुप होता है, ठीक है। हाइड्रोक्सिल ग्रुप डायरेक्टली अटैच होता है कार्बन के साथ, तो इसमें एक कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड होते हैं। जबकि जब हम एल्डिहाइड्स की जाते हैं तो एल्डिहाइड्स के कीटोन्स में तो कार्बोनाइल फंक्शनल ग्रुप होता है सी डबल बॉन्ड ओ, दो कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड होते हैं। जब हम carboxylic acid के केस में जाते हैं तो C double bond O O H, three carbon oxygen bond होते हैं। तो अगर कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड ज़्यादा हो रहे हैं तो ये ऑक्सीडेशन होती है, अगर कम हो रहे हैं तो वो फिर क्या होती है, रिडक्शन होती है। अब हम इसके ऊपर आ जाते हैं, अब हम इसके ऊपर आ जाते हैं कि एल्डिहाइड्स के केस में ये डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शंस किस तरह से होते हैं। जब भी आप CANNIZARO'S reaction होते हैं तो two molecules of the same aldehydes हम लेते हैं। जैसे कि अगर हम फॉर्मल्डिहाइड की बात करें तो two C double one O और एच, और रिएक्शन होते हैं fifty percent aqueous N O H के प्रेजेंस में, और आपके पास जो प्रोडक्ट्स बनती हैं मैं नीचे लिख रहा हूँ, तो इसमें दो, मतलब मैंने क्या बोला था, इससे सेल्फ ऑक्सीडेशन, तो एक प्रोडक्ट आपके ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट होगी और एक रिड्यूस प्रोडक्ट होगी। तो जो एक आपके पास कंपोनेंट बनता है C H three O H, this is called the reduce product, और एक आपके पास बनता है साल्ट ऑफ द एसिड, जब एग्जैक्टली एसिड नहीं बनता, carboxylic acid नहीं बनता, उसका साल्ट बनता है, तो वो आपके पास होता है H C double one O O negative N A positive, sodium salt of the acid, उसकी फॉर्मेशन होती है, that is called the oxidised product. So इसी तरह से आपके पास इसको हम कहते हैं डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शंस, क्योंकि एक प्रोडक्ट आपके पास रिड्यूस हो जाती है और एक आपके पास क्या होती है, ऑक्सीडाइज होती है। सो ये बेसिक्स होते हैं। इसी तरह से आपके पास मैं बेंजाल्डिहाइड का भी रिएक्शन लिखूंगा, फिर उसके बाद हम इसके मैकेनिज्म के ऊपर चलेंगे। तो ये मैंने बेंजाल्डिहाइड ले लिए, तो इसके टू मॉलिक्यूल्स लेने, fifty percent aqueous N H S के प्रेजेंस में रिएक्शन होता है, तो एक बेंजाइल अल्कोहल बन जाता है C H three O H, और जो इसका सेकंड आपके पास प्रोडक्ट बनता है वो इसका साल्ट बन जाता है, that is C double one O O negative N A positive. तो one is benzyl alcohol and the other one is salt of the benzoic acid, sodium salt of benzoic acid. So this is the reduced product and this is oxidized product. So ये बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपने CANNIZARO'S reaction के बारे में अंडरस्टैंड करनी है। फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे इसके मैकेनिज्म के बारे में। Thank you so much for watching.